सब्सक्राइब कीजिए daily trending news channel को और बेल आइकन को दबाइए latestnews सबसे पहले पाने के लिए।
रिलायंस इंडस्ट्री के चेयरमैन mukesh ambani ने आज यूपी इन्वेस्टर समिट के दौरान उत्तर प्रदेश में दस हजार करोड़ रुपए का निवेश करने का ऐलान किया है। इसके साथ ही राज्य में अगले तीन सालों में jio के जरिए करीब एक लाख नौकरियां पैदा करने का भी ऐलान किया गया है। माना जा रहा है कि इससे उत्तर प्रदेश के युवाओं के लिए अगले सालों में नौकरियों के दरवाजे खुल जाएंगे। इसके अलावा jio की तरफ से ऐलान हुआ है कि वो प्रदेश में राज्य सरकार और एक यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर कैंपस लगाएगी। रिलायंस ग्रुप के चेयरमैन ने कहा है कि अन्य मौकों के अलावा jio वरीयता के आधार पर पूरे यूपी में दो करोड़ फोन्स मुहैया करवाएगा, क्योंकि ये राज्य रिलायंस समूह के लिए खास है। उत्तर प्रदेश में निवेशकों को लुभाने के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश इन्वेस्टर समिट दो हज़ार अठारह का आयोजन किया है। इस आयोजन का उद्घाटन आज खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। इस मौके पर प्रधानमंत्री ने कहा कि उत्तर प्रदेश में परिवर्तन हो रहा है और ये नजर भी आ रहा है। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश पूरे देश का ग्रोथ इंजन बन सकता है। यहाँ संसाधनों की कमी नहीं है। पहले के हालात और अब में फर्क है। वहीं उत्तर प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मार्गदर्शन में उत्तर प्रदेश को बीमारू राज्य से उबार कर देश का सबसे अच्छा प्रदेश बनाना है। उन्होंने कहा है कि किसी भी विकास के लिए सुरक्षा इंफ्रास्ट्रक्चर का माहौल होना चाहिए। यूपी सरकार ने ग्यारह महीनों में कानून का राज स्थापित किया है। अगर आपको हमारी ये स्टोरी पसंद आई है तो इसे लाइक करें और अपने व्यूज हमें comment करके जरूर बताएं। Daily trending news की रिपोर्ट। सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग news के लिए।